Haryana at 9 PM news channel में आपका स्वागत है। आइए आपको कराते हैं खबरों से अपडेट। भयानक सड़क हादसा, शादी समारोह से लौट रहे एक ही गांव के तीन लोगों की हुई मौत। निजामपुर माजरा के थे मृतक। हादसे की सूचना पर गांव में मातम छाया। कार की निजी बस के साथ हुई भिड़ंत। भटगांव रतनगढ़ के पास हुआ यह हादसा। खरखुदा के फरमाना से सटी निजामपुर माजरा की तीन युवकों की बीती रात को सड़क दुर्घटना में मौत हो गई, जबकि गाड़ी चालक पवन की हालत गंभीर बताई जा रही है, जिसे उपचार के बाद रेफर किया गया है। जानकारी के मुताबिक फरमाना निवासी सतबीर हाल समय सोनीपत में रहते हैं और उनके लड़के की शादी के कार्यक्रम में फरमाना व निजामपुर माजरा से भी ग्रामीण शादी में हिस्सा लेने गए थे, जिसमें निजामपुर गांव निवासी रविंद्र, पूर्व सरपंच सुखपाल, धीरज व पवन एक ही गाड़ी में गए हुए थे। शादी समारोह अटेंड करने के बाद जब वे वापस अपने गांव निजामपुर माजरा लौट रहे थे तो देर रात को एक निजी बस के साथ कार की भिड़ंत हो गई, जिसमें कॉन्ट्रैक्टर बिल्डर रविंद्र ठेकेदार, जिनकी उम्र करीब 48 वर्ष, गांव के पूर्व सरपंच सुखपाल, उम्र करीब 50 वर्ष, गांव निवासी धीरज जो खेतीबाड़ी का काम करता था, उनकी मौत हो गई, जबकि गाड़ी चालक पवन की हालत गंभीर बनी हुई है। एक साथ सड़क हादसे में हुई मौतों के कारण गांव में मातम पसरा हुआ है। मृतकों में रविंद्र पूर्व मंत्री कृष्णा गहलावत का भतीजा है, जो द्वारका रहता था। घायल पवन ऑस्कर अस्पताल में भर्ती है। हादसा इतना अधिक भयानक था कि गाड़ी के परखच्चे उड़ गए। लगातार खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहिए Haryana at 9 PM news channel. नमस्कार।